किसान भाईयो नमस्कार और अपने इंट्रक्राप फसल के रूप में अन्न खेती भी आप ले सकते हैं किसान भाईयो ये खेती ऐसी खेती है जो कि आपको बहुत कम लागत, कम जमीन, कम समय में लाखों लाखों नहीं बल्कि करोडों रुपए की उत्पादन देने वाली खेती है किसान भाईयो वह खेती का नाम है महोगनी की खेती महोगनी का पोधा जैसा इसका नाम है वह ऐसा काम है किसान भाईयो जिसको बेदों में महागुनी के नाम से जानते हैं जिसके गुणों की कोई काउंटिंग नहीं है यह एक ऐसा पोधा है जिसका एक एक अंग अंग इसका किमती है किसान मित्रों यह पोधा की लकड़ी इसकी छाल इसकी बीज इसके पत्ते हर एक पोधे के हर एक अंग अंग का उपियोग किया जाता है किसान मित्रो यह पोधा का सबसे बड़ा उपियोग है लकड़ी में और दूसरी बनते हैं इसके दवाईया हम इसके लकड़ी की बिसम बात करेंगे किसान भाईयो यह पोधा जो है दस से बारा साल में तयार हो जाता है इसकी खेती आप अपनी खेत के किसी भी जगे पर आप कर सकते हैं इसकी लकड़ी का जो उपियोग है वो समुद्री जहाज बनाने में किया जाता है दूसरा इसका उपयोगे बंदू की बट बनाने में किया जाता है भुकम पुरोधी माकान बनाने में किया जाता है बहुत सारे ओदेगिक छित्रों में इसका प्रयोग किया जाता है खेल के सामान बाद यंत्र बहुत सारे चीजों में इस लकड़ी का उपयोग होता है किसान भाईयों ये इसकी लकड़ी ऐसी होती है जो कि सेकड़ो साल कभी भी खराब नहीं होती है ना कभी घुनती है ना कभी सड़ती है तो इसके लकड़ी का बहुत बढ़ा उपयोग है किसान मित्रों अगर इसके औशदी की अगर बात करें तो इसके बीज से बहुत सारी प्रकार की दवाईयां बनाई जाती है कैंसर, डायविटीच और बहुत सारी दवाईयां जो है अन्टिवाइटिक दवाईयां बनाने में प्रियोग होता है इसके अगर छाल की बात करें किसको छाल से भी मच्छर मारने की अगरवत्ति बनाई जाती है इस प्रकार से इसके एक एक अंग का प्रियोक किया जाता है किसान मित्र अगर लकडी के घर हम बात करें अगर आप इसकी खेती करते हैं तो इसकी लकडी जो है दस से बारा साल में तयार हो जाती है 10-12 साल में इस पौदे की लंबाई चली जाती है अपने भारत में 60-70 फिट और इसकी मोटाई आ जाती है 10-12 साल में 2.5-3 फिट यानि एक पौदे से आपको 15-20 गन फिट लगडी मिल जाती है किसान भाईयों जैसा कि आज बरतमान में महोगनी की लगडी का रेड जो है 2000 उपए से लेके 22 गन फिट चल रहा है और एक पौदा अगर आपको 15-20 गन फिट लगडी देता है तो 30-40 अजार का एक पौदा हो जाता है किसान मित्रों अगर आप अपनी पड़ती भौमिय में भी अगर आप इसकी खेती कर दिये कि आप अपनी खेत की मेड में चारो तरब भी अगर आप इसकी खेती कर दिये तो लाखो लाखो नहीं बलकी आप करोडों रुपए कमा सकते हैं यानि आप अगर एक हजार पौधी के रोपाई कर दिए, एक हजार पौधी के गर आप शेवा करके अच्छे तरीके से पौधे त्यार कर दिए, तो दस साल वाद आपको धाई से तीन करोड तक का मुनाफ़ा देने की छमता रखता है, किसान भाईयों, यह एक ऐसा पौधा है इसके जब बीज, जब यह पौधा 5-6 साल का हो जाता है, तो इसमें फल आते हैं, फल से जो बीज निकलते हैं, तो बीज से भी बहुत सारी दवाईयां बनती हैं, तो बहुत सारा जो है, मेडिसनल में इसका यूज होता है, तो इसका बीज भी इसकी मार्केट वैलू है, 1000 जार उपए किलो, यानि एक पौधा आपको 5 किलो बीज देता है 5 साल बात, और 1000 उपए किलो बिकने से 5000 एक पौधा एडिसनल बेनिफिट आपको जो है, बीज से आपको दे देगा, किसान मित्रो, इस प्रकार इसके छाल का भी बहुत सारा उपयोग है, जब पौधा कटिं बनाने वाली कंपनिया है, या आप से छाल भी खरीद लेंगी, किसान मित्रो, अगर आप अपनी जमीन में, अगर आप परंपरगत खेती कर रहे हैं, तो परंपरगत खेती के सांसाथ, एक इन्वेस्टमेंट के रूप में, आप महोगनी की खेती को जरूर करें, महोगनी ख सब्क्राइब नहीं किया है, तो ज़रू सब्क्राइब करिए, विल आइकन को प्रेश करके जो है, वीडियो अ उन्न किसानों तक जरूर सेर करिये, जिससे आपके माधियम से अन्न किसानों को भी रहतरीं जानकारी पराप्त हो सके. ओके मेरे किसान भाईयो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्नवाद बहुत धन्नवाद जे जवान जे किसान जे हिंदुस्तान जे बिग्यान